हलो जहिन दोस्तों मेरा नाम गोपाल सेल आज हम इससी स्पेसल साथ वीडियो में बात करने वाले हैं विवाजिता देखो विवाजिता क्या होता है हर एक्जाम में पूछा जाता है जैसे सबसे पहले हम देख लेखें दो की विवाजिता क्या होती है कोई भी संख्या उसका लास्ट में अंग कितना होना चीज जीरो दो चार छे आट अगर लास्ट में यह अंख है तो वह संख्या दो से विवाजिता होगी इसी तरह से हम नेक्स्ट की बात कर लेते हैं थिरी की विवास्ता थिरी की विवास्ता क्या होती है संख्या के अंको का योग तेल से भाज देखो तीन की विवास्ता क्या होती है संख्या के अंको का योग तेन से अगर भाज होगा तो संख्या तीन से भी विवाज होगी इसी तरह से हम अगले नेक्स्ट लेग लेते हैं चार की वहस्ता है चार की चार की वहस्ता चार की वहस्ता क्या होती है किसी भी संख्या के कि इसी बी शंक्या के अंतिम दो अंक अंतिम दो अंक चार से बाज हो तो बहां कि इस देखो चार की वहसता हमने क्या से किसी भी संक्या के अंतिम दो अंक चार से बाज है तो वह शंक्या चार से भी क्या होगी विभाज होगी इस ते नेक्स्ट देख लेते हैं पांस की वहसता पांस की वहसता क्या होती है कोई भी शंक्या के अंतिम अंक जीरो और पांच हो तो शंक्या क्या होगी पांस से विभाज होगी इसी तरह से चे की देख लेते हैं बास्ता चे की अब चे की वास्ता देखो चे की वास्ता क्या होती है जो संक्या जो संक्या जो संक्या कर अंतिम अंक सम और और अंको का योग तीन से भाज हो देखो यहां पर हमने चे की विभास्ता क्या से की जो संक्या का अंतिम अंक सम हो जानी जीरो दो चार छे जोगी हो और अंको का योग तीन से भाज हो तो संक्या चे से बाद जोगी अब देख लेते सेवें की विवाज जिता देखो शेवें की विवास्ता क्यों थी बहुत इंपॉर्टर इसमें दो इस्टेफ हम बताएंगे तुम्हें सबसे पहला पहला इस्टेफ है कि किसी भी संख्या कोई भी संख्या आख कर दो तीन वार तीन वार कि समान को समान दो इंक को यहां पर हमने क्या बताया साथ की विवास्ता में कोई भी संख्या तीन भार समान दो आग आए नि इस जांपन लेते हैं सब से तीरी ये साथ इसे क्या होगे बीभाज देख लेंगे काटके अब दूसरा सिर्प सी कादग लेते हैं कि दूसरा सिर्प यह होता है मालीया की कोई भी सेंख्या है उसके अंको कि किसी भी किसी भी संख्या का किसी भी संख्या का अंतिम अंक अंतिम अंक दोगना करके सेस संख्या से संख्या से घटा दे यहां पर देखो दूसरा इस्टेप क्या है साथ की वास्ता में देखो जहातर साथ की वास्ता में लोग फसलें किसी भी संख्या का अंतिम अंक दोगना करके संख्या से घटा दें तो संख्या क्या होगी साथ से विभाज होगी जैसे हम सबसे पहले एक फ़ार एक जामपल है 48 48 अब इसको देखो अंतिमंग कितना है आठ है आठ को इसको दुगना कर दो कितना हो जाएगा सोला तो चौंटिस माइनस सोला घटाएंगे कितना आजाएगा और एक अठारा तो किया साथ से भाज है नहीं तो संख्या साथ से भी क्या होगी भाज नहीं होगी इसने दूसरा एक जामपल ले लेते हम जैसे साथ से अगर विवाज है तो यह साथ से भाज योगी इसी तरह से आगे की बात कर लेते हैं साथ की विवास्ता होगी, अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट, आठ की, आठ की विवास्ता, आठ की विवास्ता क्या होती है? किसी संख्या के अंतिम अंक, अंतिम तीन अंक, आठ से भाज हो, तो वह संख्या, आठ से भाज होगी, तो देखो, यहां पर हुने आठ की विवास्ता क्या बताए? किसी भी संख्या के अंतिम तीन अंक, तीन अंक जो आठ से भाज हो, तो वह संख्या आठ से भाज हो, जिसे हम एक्जामपल लेते हैं, पोर, टू जीरो, यह है, और एक जीरो ले पर लेते हैं, पर देखो, इसको अगर गाटेंगे, आठ पंच चालिस या गाट पंच चालिस, दो बज जाएगा, और दुने 16, अठ चालिस, पूर कर जाए आठ से, तो यह हो जाएगा, इसी तरह से नोव फील बस्ता देखो क्या होती है, नोव फील, नोव फील, नोव फ वास्ता क्या होती है, किसी भी संख्या के अंको का योग, नोव से भाज हो, देखो, जहां पर हमने क्या आठ चुछा, नोव फील, नोव फील, वास्ता में, कि किसी भी संख्या के अंको का यूद्ग नौव से बात जोगद हो संख्या नौव से भी divas he this सम्था कि हो देखो किया वती है किसी जी पांतिम आंक जी रो देखो हो जीडो रहा है लोगाव जाहता एक्जाम में घ्यारा की वस्ता कि टीछ कि लगैए बेहाधिता बादको крайit weiß जो हरब र historic में बार पूछ आती। किसी भी संख्या के विसम पदों का योग और सम पदों के योग का अंतर जीरो या गेरा आए तो संख्या क्या होगी ग्यारा से विवाज योगी यहाँ पर सबसे पहले यह देख लेते हैं किसी भी संख्या के विसंपदों का योग के योग यहाँ में देखो इसके संपदों का योग करो यानि देखो यह देखो यह देखो सबसे पहले इसमें कौन-कौन से बराबर यांतर कर दो अब यह देखो यह भी चाह रहा है यह भी चाहिए इनको घटाएंगे तो इस अब बताओ यह संक्या पूछाएंगे वह भाज है तो सबसे पहले आप विसमपदों कर दो सबस्क्राइब करें अगर पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें अगर चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जय हिन्द